अगर आपके भी disc brake के पैड्स में ऑयल चला गया है या किसी वजह से वो सही से काम नहीं कर रहा है, जिसके वजह से वो नॉइस क्रिएट कर रहा है जब भी आप उसके ब्रेक को प्रेस करते हो, तो आज का ये वीडियो आपके लिए है because मैं आपको बहुत ही सिंपल से स्टेप्स बताने वाला हूं जिससे आपके disc brake का नॉइस पूरे तरीके से खत्म हो जाएगा और वो एकदम न्यू जैसा आपको ब्रेकिंग परफॉर्मेंस देता रहेगा। ध्यान से पूरा वीडियो देखना because एक भी स्टेप अगर आपने मिस कर दिया तो आपका ब्रेक सही से काम नहीं करेगा। सो स्टेप वन, सबसे पहले तो अपने disc brake के कैलिपर में से ना जो आपका disc brake का पैड है उसको निकाल लो। अब disc brake के पैड डिफरेंट हो सकते हैं, कि कुछ लोगों का राउंड होता है तो कुछ लोगों का ऐसा स्क्वायर वाला भी आता है। तो आपने सबसे पहले तो अपने disc brake के पैड्स को निकाल लेना है अपने disc brake के कैलिपर में से। स्टेप टू, disc brake के पैड्स को निकालने के बाद ना आपके घर में अगर डिश वॉशिंग सोप है जो कि नॉर्मली बीस रुपये, दस रुपये, ऐसे तीस रुपये में मिल जाता है, तो बर्तन धोने वाला जो सोप आता है ना, खरीदने वाला लिक्विड वाला, उसको हम डिश वॉशिंग सोप बोलते हैं। आप वो ले लो, उसको लेके आप पहले ना पैड को थोड़ा सा पानी से भिगा लो। भिगाने के बाद इसके ऊपर उस डिश वॉशिंग सोप को दोनों disc brake के पैड में अच्छे से लगा दो, कुछ इस तरीके से जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हो। इसको करने के बाद आपने बस अपने हाथों से अच्छे से उस disc brake के पैड को रगड़ना है, मलना है, ताकि जितना भी कंटेमिनेंट या ऑयल ऊपर लगा हुआ है वो सारा उस पैड में से रिमूव करने में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प आपकी करेगा। Now third step, आपका जो disc brake का रोटर है, हो सकता है कि उसमें भी थोड़ा बहुत ऑयल लगा हुआ हो, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सा सोपी वाटर पानी में साबुन वगैरह घुला के, सर्फ घुला लो, नॉर्मल साबुन घुला लो या शैम्पू वगैरह अच्छे से घुला के आप अपने disc brake को एक अच्छे कपड़े से पूरे तरीके से क्लीन कर दो उस सोपी वाटर से, जिससे आपके disc brake के रोटर में अगर ऑयल लगा हुआ रहेगा या कुछ भी कंटामिनेंट्स होगा वो भी रिमूव हो जाएगा। अगर आप थोड़ा बहुत आइसोप्रोपिल अल्कोहल यूज़ कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात होगी, नहीं कर सकते तो डिश वॉशिंग सोप या फिर नॉर्मल सोपी वाटर से उस disc brake के रोटर को अच्छे से पूरा साफ कर दो। Step number four, disc brake के पैड को इस तरीके से ना प्लास की मदद से पकड़ लो। गैस में, गैस के चूल्हे के ऊपर जो उसकी आग होती है उसके थोड़ा सा ऊपर आप अपने disc brake के पैड को कुछ इस तरीके से रखो। जो ब्रेकिंग वाला सरफेस है वो आग की तरफ होना चाहिए। इससे क्या होगा कि आग की जो गर्मी है वो अंदर disc brake के पैड में जो ऑयल चला गया है उसको बर्न करने में हेल्प करेगा, यानी कि उसको पूरे तरीके से जला के निकाल देगा, वो ऑयल वहां से खत्म कर देगा पूरे तरीके से। तो आपका पैड भी खराब नहीं होगा और पैड जलेगा नहीं, बट जो ऑयल होगा उसके अंदर वो पूरे तरीके से ये स्टेप करना ज़रूरी है, क्योंकि यही स्टेप से आपका सारा ऑयल आपके disc brake के पैड में से निकल जाएगा। Now fifth और फाइनल स्टेप में हमने क्या करना है कि हमारे जो disc brake के पैड है इसके सरफेस को हमने थोड़ा सा सैंड पेपर से रब करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, बिल्कुल जीरो वाला जो सैंड पेपर आता है या थाउजेंड ग्रिट वाला जो सैंड पेपर आता है, आप वो ले आओ मार्केट से। घिसने से क्या होगा, ऊपर की जो एक खराब लेयर थी या कुछ भी अगर खराब रहा होगा वो भी निकल जाएगा। तो ये जो रब होने के बाद ये जो डिस्कार्डेड मटेरियल है या जो एक्स्ट्रा जो ये आपका ब्रेक पैड घिस के जो सैंड पेपर के ऊपर है, इसको ना सांस के द्वारा सांस मत ले लेना या उसको अपने सांस के द्वारा इनहेल मत करना, because ये बहुत ही ख़राब होता है। तो इसको आप किसी अच्छे तरीके से कूड़े में या कहीं पे बांध बांध के पन्नी से फेंक दो। Now final step में मैं रेकमेंड करूंगा कि ब्रेक पैड को वापस उसके कैलिपर में लगाने से पहले कैलिपर के अंदर भी थोड़ा अच्छे से ना आप कपड़ा और आइसोप्रोपिल अल्कोहल, जिसको हम लोग कई बार सैनिटाइजर भी बोलते हैं, आइसोप्रोपिल अल्कोहल से आप अच्छे तरीके से कैलिपर के अंदर के मैकेनिज्म को पूरा क्लीन कर लो, फिर चाहे वो disc brake हो या फिर नॉर्मल मैकेनिकल वाला हो या हाइड्रोलिक हो, ठीक है। Then इसके बाद आप वापस अपने disc brake के पैड को अपने कैलिपर में लगा दीजिए। हमने रोटर पहले ही क्लीन कर लिया था, अब वापस माउंट कर दो। आपका ब्रेक बिल्कुल परफेक्ट तरीके से काम करेगा, पहले जैसा एकदम पावरफुल वाला परफॉर्मेंस आपका disc brake आपको देना शुरू कर देगा। इन सारे स्टेप्स को फॉलो कर लेना, आपका disc brake अच्छे तरीके से काम करेगा। अगर नहीं करा फिर भी करने के बाद तो कमेंट में आके मेरे को बता देना। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ अगले वीडियो में। Bye bye.